हम कई बार वास्तु दोष के कारण परेशान करते हैं और इन्हें दूर करने के लिए कई तरह के उपाय भी करते रहते हैं। लेकिन हमें सही जानकारी न होने से उनका कोई फल हमें नहीं मिल पाता है। हिंदू धर्म में पूजा पाठ का बहुत अधिक महत्व है और पूजा पाठ करते समय कई लोग ऐसे हैं जो सुपारी का इस्तेमाल भी करते हैं। सुपारी को गौर गणेश जी का रूप माना जाता है, लेकिन कई लोगों को इस बात की जानकारी नहीं है कि यह सुपारी बहुत बड़े काम की चीज है। सुपारी के साथ दो लोग लेकर अपने घर के वास्तु दोष और परेशानियों को दूर कर सकते हैं। आपने कई बार पूजा पाठ के दौरान सुपारी का इस्तेमाल करते हुए तो सुना होगा, लेकिन आज हम आपको कुछ ऐसे टोटके बताने जा रहे हैं जिसमें सुपारी का इस्तेमाल करने से आपकी सभी परेशानियां दूर हो जाएगी। आप सुपारी को लाल या पीले कपड़े में बांध कर रख दे तो आपकी आर्थिक समस्या दूर हो जाएगी। इस टोटके को करने के बाद भगवान गणेश जी का ध्यान करें और उनकी पूजा करें। सबसे पहले एक सुपारी और दो लौंग लेकर उसे लाल कपड़े में बांधकर भगवान गणेश जी का ध्यान करें। इससे गणेश जी को अर्पित करने के बाद इसे अपनी पॉकेट में रख सकते हैं ताकि आपको हर काम में सफलता मिले। इसके अलावा पीपल के पेड़ की पूजा करने के बाद आप एक सुपारी और एक रुपये का सिक्का चढ़ाएं। ऐसा करने से नौकरी में प्रमोशन मिलेगा और बिजनेस बढ़ेगा। अगर किसी को नजर दोष है तो सुपारी लेकर सात बार उस व्यक्ति के ऊपर से उतारकर हवन कुंड में डाल दें। ऐसा करने से आपकी सभी परेशानियां दूर हो जाएगी। वैसे भी हिंदू धर्म के अनुसार भगवान श्री गणेश को विघ्नहर्ता माना जाता है और इस तरह के उपाय करने से आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएगी।